उम्शद्थावान लभते जानम् तत्परह सञ्यतेंद्रियाह ज्यानम् लभ्था परहम शांतिम् अचिरेनाधि गच्छते नहीं ज्यानेन सद्रिशं पवित्रं इह विध्यते तत्स्वयम् योग संसिध्धाह कालेन आत्मनि विन्दते ब्रह्मने आधाय कर्माने संगम् त्यप्पा करोतियाह लिप्यते न सफापे न पद्म पत्रम इव अम्भसा योगस्थः कुरु कर्मानी संगम् त्यत्वा धनन्जया सिध्य सिध्यो समोभूत्वा समत्वम् योग उच्यते अनाश्यतह कर्म फलं कार्यम कर्म करोतियाह ससन्यासी चयोगी चा नानिरब्नीन चाक्रियाह कुर्वन्य वेह कर्मानी जी जीविछेक्षतन समाह एवं तैनान्य थेतोस्ती न कर्म लिप्यते नरे ओम् ब्रह्म एव इदम् अम्रितम् पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात् ब्रह्म दक्षन तश्चा उत्तरेना अधस्चा उर्धम्चा प्रस्रितम् स्रितं प्रम्मेवा, इदं विष्वं, इदं वरिस्थं, सर्वं खलू, इदं ब्रह्मा, ओम खंब्रह्मा, ओम क्रतोस्मरा, ओम इतिकाक्षरं ब्रह्मा, ओम प्रतिष्ठा, ओम शान्ति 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 ही, ओम शान्ति शान्ति भारत की पूरे विष्व में पहचान, योग विद्या से, अध्यात्म विद्या से है, पूरे विष्व को, जीवन के अंतिम सत्य का प्रकाश, परम सत्य का प्रकाश, शाश्वत सत्य का प्रकाश, भारत भूमी से ही हुआ है, किसी भी देश का नाम जब हमारे सामने आता है, तो उसकी कोई सबसे बड़ी विशेशता हमारे सामने उभर करके आती है, जैसे अमरीका का नाम आएगा, तो भौतिक सम्विध्धी, प्रास्पेरिटी एकदम हमारे सामने आती है, चीन का नाम आएगा, तो मैनिफ्यक्षरिंग एकदम सामने आता है, कि पूरी दुनियों के भाजार में उच्छाया हुआ है, जैसे हम पश्चिम के देशों का नाम याद करते हैं, तो उनके नाम के साथ विज्यान जुड़ गया आधनिक काल में, अलगलग देशों के साथ में अलगलग एक पहचान जुड़ी हुई है, ऐसी भारत की पहचान उसकी योग विद्या से, उसकी अध्यात्म विद्या से है, हमारे पुर्वजों ने, हमारे वयक्तिक, पारिवारिक और सामाजिक जीवन से लेकर के, हमारी बहुत एक संब्रद्धी, जिसको आज, ग्रोथ, डप्लेमेंट, प्रास्पिरीटी के नाम से जाना जाता है, उस हमारे अभ्युद्या से लेकर के निश्रेयस तक की बात की, और कुछ से सार्वो भूमिक और वैज्जानिक निश्काष्निक आले जीवन के बारे में, आज भी पुरी विश्व में हमारे वयक्तिक, पारिवारिक, सामाजिक, राश्ट्रिये और वैश्विक जीवन के संदर्व में शोध हो रहे हैं, और फिर जीवन से जुड़े वे प्रतिक पहलों के संदर्व में शोध हो रहे हैं, हमारे पुर्वजों ने बहुत शोध किया है, इस संदर्व में, और उस अपने रिश्यों की विद्या को हम एक शब्द में कहते हैं, तो वह योग विद्या है, वह अध्यात्म विद्या है, और इस योग विद्या और अध्यात्म विद्या को तेन शब्द दिया हमारे पुर्वजों ने, ज्यान योग, कर्म योग, भक्ति योग, ये योग की त्रिवेनी है, ये त्थ्यान है, शुद्व ज्यान, शुद्ध कर्म, शुद्ध और उपासन, इसमें प्रवेशका द्वार है शुद्धा, इसलिए अनेक महापुर्षों ने और हमारे अध्यात्मिक गुरु पुज्यस्वामी सोमानेंजी महाराजी ने भी इस बात को कहा कि अध्यात्मिक जीवन में शध्धा मा की भूमी का निभाती है विश्षास पिता की भूमी का निभाती है शद्धा मा विश्वास पिता और प्रभु की भक्ति स्तूति प्रार्थन उपासना ये अध्यात्विक जीवन का भिशेक तत्व है शद्धा के बिना यहां प्रवेशी नहीं है इसलिए मैंने प्रथम ही गीता का श्यव कुछ चाण किया शद्धावान लबते ज्यानम तक परह संयते इंद्रियाह ज्यानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचर्णाधिक अच्छति नहीं जाने न सद्रिशं पपित्र मिह विद्यते हमारे जीवन में जितना भी दुख है जितनी भी दरिद्रता है किसी भी तरह कि न्यूनता है अल्पता है तो उसके पीछे कारण आप आएंगे अज्यान को इसलिए हमारे ज्यान की बहुत बड़ी महिमा है और हमारे जीवन में भी जो पत्चीस वर्षत का कालखंड है वो सारी दुनिया में ही वो किस के लिए तैकि आगया है ज्यान के लिए यह हमारा ज्यान कांड है पत्चीस वर्षत तक फिर पत्चीस की बाद कर्म कांड शुरू होता है और उसके बाद फिर अध्यात्म कांड शुरू होता है जियान योग 25 वर्ष कर्म योग 25 से 50 वर्ष और उसके बाद फिर भक्ति योग शुरू हो जाता है उपासना निश्काम, सेवा और साधना वैसे तो एक एक ख्षण में ये तीनों चीज़ी जुड़ी हुई है तो हम तेनों बातों को ठीक ठीक समझें जियान की क्या भूमी का है, कर्म की क्या भूमी का है और उपासना की क्या भूमी का हो रावश्यक्ता है जियान एक बहुत व्यापक शब्द है जिससे हम स्रिष्टी के एक एक परमानों से लेकर के पूरे अस्तितों को ठीक ठीक समझें वो जियान है जियान मत्र मात्र कुछ चंद जानकारियां नहीं है किसी कृषी की संदर्ब में व्यापार के संबंध में उद्योग के संबंध में या कोई तकनीकी के सम्मंद में या इतिहास के सम्मंद में आजकल ज्यान के इतने डिविजन्स बना दिये हैं न हमने हमारे पुर्वजों की स्पष्ट मानने अथा थी कि मूल भूत जानकारी, मूल भूत ज्यान, बेसिक नोलेज इस पूरे अस्तित्त के बारे में बेसिक नोलेज सबको होना ही चाहिए उसके बाद स्पेशलाइजेशन में जाओ अभी मैं देखता हूँ कि इंजिनियर है, उसको अपने सब्जेक्ट का बहुत अच्छा ज्यान है डॉक्टर है, उसको मेडिकल का अच्छा ज्यान है यह दिको अच्छा डॉक्टर है तो एक किसान है, अभी जो नए किसान बनाए जा रहे हैं वैसे उसमें तो बहुत नूनताई हैं, बहुत अलपताई हैं लेकिन अग्रिकल्चर में B.S.C. कर रहा है, फिर उसमें PhD कर रहा है, बहुत तरह की उसमें डिग्रियां ले रहा है लेकिन अग्रिकल्चर के सवाँ उसको डॉक्टर को मेडिकल के सिवाँ, इंजिनियर को अपने इंजिनिरिंग, अभी अंत्रिकी के सिवाँ और भी अलग लग जो मैनेजमेंट का कॉर्स करते हैं उनको मैनेजमेंट के सिवा और फिर मैनेजमेंट में भी डिफरेंट सब्जेक्स है को बिजनेस में कर रहा है तो इसको बिजनेस के सिवा फिर जो होटल में कर रहा है तो इसको होटल के सिवा और कुछ भी जानकरी नहीं है उसको जानी नहीं उसको प्रकाश ही नहीं है हमारे पूर वजू के एक बड़ी दृष्टी थी कि इस पोड़ अस्तित्व को मेरा अस्तित्व और फिर यह जो सह अस्तित्व है इसके बारे में मूलभूत जानकारी मूलभूत ज्यान मूलभूत समझ जिसको कहते हैं ने बेसिक अंडरस्टेंडिंग बेसिक फंडामंटल्स उसके बारे में सबको प्रभूधन होना ही चाहिए नहीं तो मिठ्या ज्यान अज्यान भ्रांत ज्यान के कारण से बहुत दुख उठाता इंसान कि मैंने देखा साथान लोगों से ले करके और जिनंको बोला जाता है यह बहुत कि टाकत्वर लोग हैं बहुत सम्रुध्ध लोग है उनको पूछो कि भाई आपको अपने बारे में कुछ समझ है तो बोले अपने बारे में क्या समझ है खाओ प्यों मोज करो ये अपने बारे में समझ है इस अस्तित्यों के बारे में क्या समझ है भाई खुम मेनत करो और जितना आधिपत्य जमा सकते हो उतना अपना सामराजी कायम करो ये उसके अस्तित्यों के वारे में समझ है मने व्यक्ति की भीतर का प्रकाश इतना मंद पड़ गया है कि उसको जैसे लगता है कि भोग योनी जो सभी जीवों की उसमें और मनुश्री उने में कोई फरक ही नहीं रह गया है तो जीवन के बारे में ठीक ठीक समझ ये पहली सीड़ी होती थी हमारे जियान की इसके बाद में अलग अलग संदर्भू में अनुसंधान किया करते थे लिए ज्यान विज्यान उसको दो भाग हमारे हम इसके लिए होते थे विद्याम चा विद्याम चा यस्त द्वेदो भ़यं साह अविध्याम्र क्षेत्र के बारे में एक प्रमानों से ले करके और पूरे इस उनिवर्ष के बारे में प्रमांट के बारे में उनको सब विशेश ज्यान और उस पर अनुसंधान और जीवन के संदर्व में पूरी स्पष्ट था तो हम भी अपने जीवन में अस्पस्ट रहें कोई हम किसी भी संदर्व में हमारे मन में कोई भ्राम्ति नहीं रहनी चाहिए हमारा वयक्तिक जीवन परिवारिक जीवन समझिक जीवन आर्थिक जीवन राजनेतिक जीवन अध्यात्मिक जीवन और पुरा वैश्विक जीवन इस पूरे अस्तित्व के बारे में वैसे तो पूरे अस्तित्वों में तेन ही चीज़ें हैं एक मैं मनुशियतर जो भी अस्तित्व है उसके बारे में हमें ठीक ठीक समझ हो और मेरे आणावा और ये जो मेरे चारों तरफ जो अस्तित्व है प्रकृति के रूप में जिसमें ज्यादा लोगों को विकृति दिखाई देती है भगवान का विधान है भगवान का विधान में तो कुछ अशुब हो यह नहीं सकता है मैंने बार बार इस बात को कहा है न प्रकृति में विकृति नहीं है यह प्रकृति तो प्रभू की प्राकृति प्रामने प्रत्यक्ष दर्शन हो रहा है अरे सारे ब्रह्मांड में ब्रह्म का ही तो प्रत्यक्ष दर्शन हो रहा है सारी स्रिष्टी में उस ब्रह्म का ही तो प्रत्यक्ष दर्शन हो रहा है सारी स्रिष्टी में उस रश्टा का ही तो प्रत्यक्ष दर्शन हो रहा है सारी रचना में उसी रचाईता का तो प्रत्यक्षदर्शन हो रहा है सारे मूर्थ में उसी अमूर्थ का सारे दृष्षे में उसी अदृष्षे का तो प्रत्यक्षदर्शन हो रहा है सब के मूल में वही तो है जितने भी सम्मंध है जितने भी संपत्ति जितने भी सुख है जितने भी आशर्य है जितने भी कार्य है उनके मूल में तो वही एक है ये इतनी गहरी समझ यदी नहीं होगी इतनी सामन्ने समझ नहीं होगी तो फिर जीवन को हम ठीक ठीक जी नहीं पाते इसलिए अब भोतिक विकास के शिखर पर पहुंच करके भी मने जिसको सत्ता संपत्ती संसाधन और इंद्रीक सुक कहते हैं इसको पाकर के भी अब वापस सब लोग अध्यात्म की तरफ लोट रहे हैं ये किष्टा स्वाँश हमारे परवज़ां ने हजारों लाखों कवरों करूल वरश पहले निकाल दिया था वेदों में तैने त्त्यनाम्हुंजी था कहकर के और उप्रिशधों में नवी तैने तरपनीयों मनुश्य करके और सारे हमारे नीत ग्रूंथों में स्मृतियों में महत्मा गांदी जी भी इस वाद को बहुत कहा करते थे कि सारी दुनिया की संसाधन सारी दुनिया की संपत्ती आशर्य, सत्ता सारे भोतिक सुख एक विक्ति को भी दे दिये जाएं तो उसको भी त्रिप्ती नहीं हो सकती आज भी सधर्ती पर करीब 700 करोण लोग है जो इस सधर्ती पर मनुश्यों के जीवन के लिए नितान तवश्यक है उसका माकलन किया जाएं तो 700 नहीं इस पर 1400-1500 करोण लोग बात सुख पूर्वक जीवन को जी सकते है लेकिन इस 700 करोण में आधे लोग तो भूख और कुपोशन के सिका रहे उनकी जीवन में अभाव है वो अन्याय के सिका रहे हैं शोशन के सिका रहे है इंसस्टिस है पावर्टी है हंगर एंड मेल्डिटिशन है ये सब क्या चल रहा है फिर इसी के लिए पुरे युद्ध चल रहे है तो बैगा रहा था जीवन की ठीक ठीक समझ एक बात तो मैंने देखी सबसे पहले विक्ति जो है ना जैसे ही थोड़ा सा बड़ा होता है तो सुचता है मेरे पाव सबसे ज़्यादा संसाधन होने चाहिए संपत्ति होने चाहिए मेरे पास बहुत बड़ा सामराच्च्च्य होना चाहिए इसका विरोद नहीं है लेकिन किस के लिए मेरे भोग के लिए यहां विरोद है हमारे यांका खुब पुर्शार्थ करो इतुना पुर्शार्थ करो कि तुम एक लोग पर नहीं तीनों लोगों पर वीज़ पासको हम इंद्रोन पराजिगी कृतम में दक्षने हस्टे जोयो में सब्वे आहिता अगनी अस्मी जन्मना जात वेदा घृतम में चक्ष अम्रितम मासन अरकस दिधात औरज सुइमान अजस्ट रोगर मुहविरस में सत हस्त समाहर सैकरों हजारों लाखों करोरों हाथों से कमाओ ये आपको यहां से दिया भी जा रहा है सत हस्त समाहर सस्त हस्त संकिर ऐसे ये बताया क्या वारे लेकिन क्या कहा गया वयक्तिक जीवन में तब सारवजनिक जीवन में सम्रिधी यही सिद्धान थे थे रिशियों के यह मर्यादा थे रिशियों की क्या बोला वयक्तिक जीवन में तप सारवजनिक जीवन में भद्र मिच्छंत रिशा सर विदा तपो दीक्षाम उपने शेद रग्रे ततु राष्टम बलमुजस जातम तदस में देवा उपसम नवन्त शरविंद भी इस बात को बार-बार कहते हैं मुझे अपने लिए जीवन में जितना नितान तावश्यक है उतना अपने लिए प्रयोग में लाना है बाकी सब जो मेरा पांस सामरते उसको सेवा में लगाना है तीन पागलपन उन्होंने जाए एक पत्र लिखा हौँ एतिहासिक पत्र है उनका उनका विवा हो चुका था अपनी पत्री के नाम लिखा था अब फिर जब उनको जीवन की ठीक ठीक समझ हुई तो सारे मोह पाश कट गई यह तो विवा तो महत्मा बुद्ध का भी हुआ था क्या बात तो कहते हैं मेरे जीवन में तीन पागल नहीं एक तो इस पूरे अस्तित्तों में जो ईशर जो ब्रम है परमात्मा है उस परम सत्य का मुझे इस जन्म में ही दर्शन करना हूँ उसके उनुभूती करना है उसका साक्षाद करना है दूसरा यह देश मेरे लिए मात्रिक मिट्टी का टुकड़ा नहीं मेरे लिए मा है और मेरी मा घायल हो उसकी जिश्म पर फफोले पड़े हूँ चीख रहे हो, चिला रहे हो, चितकार कर रहे हो चार और इसमें हाहा कार हो दुख हो, दरिद्रता हो, अन्याय हो, अभाव हो और मैं उस भारत माता का बेटा भोग विलास में लगा रहो हूँ ये मुझे शोभाने देता बोले, तीसरा मेरा फागलपन ये है कि मुझे भगवान के विधान के अनुसार इश्वर की विवस्था के अनुसार जो भी मुझे सामर्थे प्रापता है शारिरीक, मानसिक, बोध्धिक, आध्यात्मिक, आर्थिक जो भी मुझे सामर्थे प्रापता है उस सामर्थे का जितना मेरे लिए नितान तवश्यक है मैं उतना ही अपने लिए उप्योग में लाऊंगा से इस सामर्थे को मैं सेवा में लगाऊंगा यदि ये विचार दुनिया के सब लोगों के हो जाएं तो यहां दुख नाम की दरित्रता नाम की कोई चीज ना रहे पूरी दुनिया में गरीबे हटाओ अभियान चल रहा है भारत में भी बहुत बड़ा राजनितिक मुद्दा है और हालात क्या है अभी पिसली दिनों देश के प्रधान मंत्री मंबई के फाइस स्टार सेवन स्टार हॉस्पिटल के उधगाटन में गए तो अभी मैं एक मैगजिन पढ़ रहा था बोले सवासो करोर लोगों के पास में जितनी सम्रिद्धी है उस से ज़्यादा सम्रिद्धी उस होल में बठे वे लोगों के पास में थी मने एक तःफ सवासो करोर लोग और एक तःफ सवासो लोग उनके पास में इतनी सम्रिद्धी मने भोतिक संसाधन सौमित्थ हमारे हां तो स्वामिय अपने आपको कभी माना ही नहीं किसे नी हम तो मानते है इश हवास मिदम सर्वं व्यत किंच जगत त्याम जगत भगवान ही सामी है त्याग पूरवक विवेग पूरवक जितना आवश्यक हो प्रकृति मा की तरह है मा का दूद पीने का तो हमें अधिकार एक खोन पेने का नहीं है और रजिश्ट्रियादी कराने के हमारे हम परबरा ही नहीं थी और हमारे यहां पर परिग्रह की भी परमपरा नहीं थी हमारी परमपरा क्या थी आप परिग्रह की हमारे यहां सबसे उचा किसको माना जाता था बुलकुम्भी दान्या ब्राहम मणा हाँ आप तप पुरुष किसको कहते थे समाद में सबसे उचा किसको मानते थे जिसके पास में खाली गड़े में रखने योगिया अन्न होता था और उसके अलावा जो जीवन के नितान ताफशक उतना एक यहां दो वस्तर पहनता था और बैसानग से रहता था सारी सिष्टे में चार और वैभव ही वैभव था और आज एक विक्ति कहता मैं ही सब भोग करूगा मैंने जिलनों भोग किया हुआ है या जो कर रहे हैं मैंने उनसे पूछा भाई कुछ त्रिप्ती हो गई वह बाबाजी भूख और बढ़ गई जैसे शिष्वने तो निश्कष निकाल रखा है ना आग में घी डालो तो आग बढ़ती है की शान्त होती है बढ़ती है न वित्ते न तरपनियों मनुश्या न जातो कामान कामान भोगी न पुश्वत तो जीवन की ठीक ठीक समझ हमें हो जाए शद्धा मा विश्वास पिता है इस जीवन की पत पर आके बढ़ने के लिए और बिना प्रकाश के जीवन में अंधेरा ही अंधेरा रहेगा इसने ज्यान जरूरी है और बिना कर्म के बिना पुर्शार्थ के जीवन में अभाव और अन्याय के सोशन के ही हम सिकार होंगे इसलिए पुर्शार्थ बहुत जरूरी है और बिना प्रभो की भक्ती के बिना स्तोती प्रार्थना उपासना अराथना के बिना साथना के जीवन में सुखे नहीं हो सकते हैं इसलिए तीन सत्यों का बोध सबको होना चाहिए लेकिन अब इसमें छोट-छोटी निश्कष की रुप में बात कहे करके फिर आगे हमारे भीतर ये ज्यान का प्रकाश कैसे घटित हो और हमारे कर्म दिव्य कर्म कैसे बने कर्म कहो प्रविप्ति कहो पुर्शार्थ कहो तब कहो या स्यवा कहो एक ही बात है वो कैसे करने है उसकी भूमिका क्या है हमारे जीवन में और उपासना की तो इसको थोड़ा निश्कष के रूप में आपके सामने कह रहा हूँ जिससे की हमारे जीवन में एक शन के लिए भी कभी भी कोई अशान्ति ना आए तो इसकी बाद फिर आपका कोई प्रशन होगा तो उसका उत्तर भी देंगे तो ये एक बात तो सबको समझ में आ रही है कि जीवन में अज्यान के कारने से दुख ही दुख है और अब तो पूरी दुनिया में तो इसको दूसरे में आधुनिक भाशा में इसको बोलता हूँ जितना भी पूरी दुनिया में विकास हो रहा है न अब इसको भी नाम के क्या दिया जा रहा है नौलेज बेजड डबलमेंट डबलमेंट को भी आप जियान के साथ ही जोट रहे हैं पूरी दुनिया में और सब पूरी दुनिया के जितने भी बड़े लोग हैं इस शताब्दे में जिनको लोग आईकोन कह रहे हैं कि यह इस सताब्दे के आईकोन हैं डिप्टेंट फिल्ड के वो सब कह रहे हैं कि अब भविश्य में सम्रिद्धे के आधार बुद्धिक संपदाओं के आधार पर खड़े होंगे बुद्धिक संपदाओं के आधार पर ही भविश्य की सम्रिद्धित्य होगी knowledge based development और वैसे भी आवे तो कहा ही दाता है mind is money दुनिया में आज भी सबसे धनवान व्यक्ति वही हैं जिनके पास चान है, mind है, knowledge है जियान समय बराबर है लेकिन हम अपनी जियान का एक से पास प्रतिशती उप्योग कर पाते हैं जब योग करते हैं, प्रणायम करते हैं, ध्यान करते हैं, साधना करते हैं स्वाध्याय करते हैं, निश्काम सेवा करते हैं, तब करते हैं तो हमारे भीतर का ज्यान प्रकट हो जाता है तो हम बैज्यमान बन जाते हैं पूरा प्रकाश हो जाता है यह प्रक्रिया है देखो कुछ तो जन्म से ही बहुत बुद्धिमान होते हैं मैंने कहा था हमारे अनादिकाल से चले आ रहे इस जीवन की कर्माशे का संसकारों का सदवित्यों का शुब कर्मों का कोई सबसे बड़ा फल है तो वो हमारी स्मृति है हमारी प्रज्या है उसके बाद उसके साथ दूसरी चीज़े जुड़ती है स्मृति प्रज्या प्रतिभा जिसको मैं कहा रहा था धेरिये, पुर्शार्थ, पराक्रम, कृतज्यता, सत्याचरण, यह हमारी विभूतिया हैं, विभूतियां, जो हमें प्रारब्ध की रुप में उप्रब्ध होती हैं, तो खेल, कुछ जन्म से ही बहुत प्रज्यावान होते हैं, कुछ पुर्शार्थ करके प्रज्यावान बन जाते हैं, योग से हमें दिव्य जियान के उपलब्ध होती हैं, अतिंद्रिय जियान के उपलब्ध होती हैं, यह योग का बहुत बड़ा फ़ल है, व्यभारिक जीवन में जिसको हम निश्काम कर्म बोलते हैं, निश्काम प्रभू की भक्ति कहते हैं उससे हमारी बुद्धी परिश्क्रित हो जाती है यह जयान को बढ़ाने के उपाए बता रहा हूं और इनकी भूमिका भी थोड़ी थोड़ी बता करके फिर आपकी बड़ी भूमिकाज कहूंगा